नमस्कार फ्रेंड्स, मैं indukaushal आज फिर आप सबका वेलकम करती हूँ मेरे YouTube channel LetsStudyfromHome में। सो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आई एम श्योर आप सब अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पिक्चर में दिख रहा है एक टर्टल। कौन है ये? ये है टर्टल। टर्टल कौन होता है? कछुआ। हम्म, तो आज हम Marigold English class 1 का आपका ये जो यूनिट 8 है उसका जो चैप्टर है first a little turtle. Actual में चैप्टर नहीं है, ये क्या है? ये एक पोएम है। तो हम इसको आज अच्छे से पढ़ेंगे और इसको एक्सप्लेन भी करेंगे और जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स इसमें आएंगे हम उसको भी साथ-साथ समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की पोएम को। I am a little turtle. क्या बोल रहा है? I am a little turtle, I crawl so slow, I carry my house wherever I go. हम्म, तो ये क्या कहता है? ये कहता है कि मैं एक छोटा कछुआ हूँ, मैं धीरे धीरे रेंगता हूँ। क्रॉल क्या होता है? रेंगना। I carry my house wherever I go. मैं जहाँ कहीं भी जाता हूँ अपने घर को अपनी पीठ पर लेकर जाता हूँ। आपने देखा है ना, जब आप, अगर आपने कछुआ देखा है, टर्टल को देखा है, तो आपने देखा उसके ऊपर एक हार्ड सब कुछ होता है, वो क्या होता है? उसको हम शेल बोलते हैं। तो वो ही उसका घर होता है। अगर आपने देखा है कभी ये ध्यान से, तो अपना सर, अपनी टांगे, पूंछ सब उसके अंदर कर लेता है, है ना। तो ये क्या है? उसका हाउस है। कहीं भी जाता है तो अपने हाउस को साथ में कैरी करता रहता है, ठीक है। तो इसमें देखिए टर्टल का मीन्स आपको समझ आ गया, क्या होता है? कछुआ, ठीक है। A small animals that live in water and land. ये लैंड में भी रहता है और वाटर में भी रहता है। और आपका जो नेक्स्ट वर्ड था वो क्या था? क्रॉल। क्रॉल मीन्स रेंगना। आप लिख सकते हैं इसको to move slowly on hands and knees, ठीक है। धीरे धीरे रेंगने को कहते हैं क्रॉल करना। बच्चे भी करते हैं ना, क्रॉलिंग बोलते हैं हम जब उनको, ठीक है। नेक्स्ट क्या है अब? कैरी। कैरी मीन्स होता है किसी चीज़ को उठाना, to hold something. And next है वेयर एवर। वेयर एवर मीन्स जहाँ भी, एट एनी प्लेस, ओके। तो चलिए आगे देखते हैं। When I get tired I put in my head, my legs and my tail and I go to bed. तो क्या बोल रहा है कि व्हेन आई गेट टायर्ड, जब मैं थक जाता हूँ तो वो क्या करता है, अपना हेड, हेड मीन्स सिर, लेग मीन्स पैर, टेल मीन्स पूंछ, and I go to bed. तो अपना सिर, पैर, अपनी पूंछ को घर के अंदर लेता है। घर कौन सा होता है उसका पता है ना अभी मैंने अब तो शेल, उसको क्या करता है, अपने पैर, अपनी पूंछ को घर के अंदर कर लेता है और आई गो टू बेड, और मैं सो जाता हूँ। देखा कितना इसको इजी भी है, कहीं इसका घर इसके साथ ही चलता रहता है। और जब ये थक जाता है तो अपना जो हेड, लेग्स और टेल है उसको उसके अंदर कर देता है और सो जाता है।
ठीक है, इसको मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, आप इसको राइम की तरह लर्न कीजिए, आप बच्चे को अच्छे से आ जाएगी। I am a little turtle, I crawl so slow, I carry my house wherever I go. When I get tired I put in my head, my legs and my tail and I go to bed. हम्म, ठीक है, यहाँ पे देखिए राइमिंग वर्ड्स भी काफ़ी बनते हैं ना आपके, तो वो भी आप बच्चे से पूछिएगा। और चलिए इसको आगे देखते हैं कि इसमें क्या है। न्यू वर्ड्स जो मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, क्या थे? कैरी, क्रॉल, टायर्ड, टर्टल। ठीक है, आगे जस्ट ये लेट्स रीड करने के लिए बच्चे से पढ़ाइए। A baby crawls, a turtle has a shell. ठीक है, आगे देखते हैं इसमें रीडिंग इज़ फन में कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। How does a turtle walk? Turtle कैसे वॉक करता है? आपको पता है कैसे? बहुत फास्ट चलता है, स्लो स्लो चलता है। तो हम इसका क्या आंसर देंगे? आ, इस पर आप लिख सकते हैं टर्टल वॉक्स वेरी स्लोली। ठीक है, ये आप लिख सकते हैं ही वॉक्स वेरी स्लोली। और जो क्वेश्चन टू है इसमें वो क्या है? क्वेश्चन टू है आपका what does the turtle carry on its back? वो अपने बैक पे क्या उठा के चलता है? आई एम श्योर सारे बच्चे इसका आंसर दे देंगे। क्या आंसर होगा? The turtle carries its house on its back. ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इसका? नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें where does the turtle go when it is tired? जब कछुआ थक जाता है वो कहाँ जाता है? हम्म, हमने पढ़ा था ना अभी पोएम में, कहाँ जाता है? हाँ, आप लोग कहाँ जाते हैं जब आप थक जाते हैं? अपने घर के अंदर चले जाते हैं ना। तो जो टर्टल है उसका घर कौन है? शेल। क्या बोलते हैं उसके घर को? शेल। तो इसका आंसर क्या लिखेंगे? The turtle goes inside his shell. कब जाता है? When he is tired. हम्म, ठीक है, ये हो गया। आगे देखिए, आगे जस्ट ये लेट्स टॉक करने के लिए है। बच्चे से आप पूछ सकते हैं कि वो क्या आंसर देता है। What is the turtle's house called? तो क्या बोलते हैं? शेल बोलते हैं। What are the reason can you give for a turtle going into its house? आप और क्या रीज़न दे सकते हैं कि वो क्यों जाता है? एक तो हमने देख लिया कब जाता है, जब वो टायर्ड हो जाता है। और क्या रीज़न होते होंगे उसको अपने घर में छुपने के लिए? मे बी बाहर रेन हो रहा हो, है ना, या to save himself from any danger, like enemies होते हैं ना, दूसरे एनिमल जो उसको हर्ट कर सकते हैं। तो आप इसमें क्या लिख सकते हैं, बच्चे से पूछिए। और जैसे फॉर एग्जांपल आप इसका आंसर लिख सकते हैं, the turtle goes into his house to save himself from dangers. ठीक है, तो यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, आपको इसको लाउडली बोलना है। बच्चे से पढ़ाइए इनको वर्ड्स को और उनको कहिए कि ज़ोर से बोले, तो क्या होगा, उनको स्पेलिंग्स भी लर्न होंगी और इसकी साउंड के बारे में भी पता चलेगा कौन से वर्ड की कौन सी साउंड आती है।
ठीक है, लेट्स शेयर, ये जस्ट आपको बच्चे से करवाना है। जैसे ये है imagine you are a turtle, crawl like a turtle, कि बच्चे को बोलो कि इमेजिन करो तुम टर्टल हो, कैसे चलोगे, वो क्रॉल करके दिखाएगा। Now you are tired so get into your shell and go to sleep. अब तुम थक गए हो तो अपनी कहाँ जाओगे, अपनी शेल में चले जाओगे। And wake up and start to crawl again. ठीक है, ये जस्ट एक एक्टिविटी है, बच्चे से कराइए। यहाँ पे देखिए दो टर्टल दिए गए हैं, आपको इसमें कलर करना है। ठीक है, आगे देखते हैं इसमें क्या है। तो आगे इसमें जस्ट ट्रेस करने हैं, आपके अल्फ़ाबेट्स हैं आपके, तो बच्चे से ये करवाइए। तो ये छोटे सा ही एक पोएम थी जो इसमें हमने कवर कर ली है। तो क्योंकि ये छोटी सी वीडियो थी तो हम इसके साथ ही इसका जो नेक्स्ट इसमें जो चैप्टर आता है the tiger and the mosquito, इसको भी हम इस वीडियो में ही आज स्टार्ट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे कौन है, Tiger, और यहाँ के इसके पास कौन है, Mosquito. Mosquito कौन होता है, मच्छर। तो चलो देखते हैं क्या है इस स्टोरी में। I am sure ये स्टोरी बहुत ही अच्छी लगेगी। तो एक बाघ और मच्छर की इसमें कहानी हम पढ़ेंगे। तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। ठीक है, a tiger was dozing under a tree. Dozing means जो हल्का सा शॉर्ट टाइम के लिए हम ऐसे सो जाते हैं ना, झपकी सी ले लेते हैं, उसको कहते हैं डोजिंग। डोजिंग आप कह सकते हैं sleeping lightly for short time. Okay, a mosquito came buzzing by. तो वहाँ पर कौन आता है, Mosquito. Mosquito मीन्स मच्छर। ठीक है, मच्छर तो आपको पता है ना, उसको हम कह सकते हैं an insect. Buzzing by, buzzing, buzzing का मीन्स होता है, आपने सुना ना मच्छर की आवाज़ कैसे आती है, भिन भिनाता हुआ आता है ना, उस साउंड को कहते हैं buzzing, sound of flying insect. ठीक है, आप ये कह सकते हैं। The tiger said hey mosquito go away. ठीक है, तो क्या आ रहा था, जो बाघ था वो कहाँ था, पेड़ के नीचे सो रहा था, और तभी वहाँ पर एक मच्छर भिन भिनाता हुआ आता है और उसको परेशानी करता है। तो जो बाघ था वो गुस्सा हो जाता है और उसको क्या कहता है कि यहाँ से चले जाओ। Mosquito said why should I go away, I am not afraid of you. जो मच्छर है वो उसको बोलता है कि मैं क्यों जाऊँ, मैं तो तुमसे नहीं डरता हूँ। The tiger was angry, he hit out with his paw. जो टाइगर था उसको गुस्सा आ गया, तो उसने देखो क्या किया, उसने उसको उसकी बातें सुनकर उसको गुस्सा आ गया, तो उसने अपने पॉ, पॉ मीन्स उसका जो पंजा होता है उससे उसको हिट किया। देखो उसको उसको मारने की कोशिश की। ठीक है, तो फिर आगे क्या हुआ, देखो पिक्चर में क्या दिख रहा है, देखते हैं क्या होता है उसको। The mosquito flew off, the paw struck his own cheeks. तो उसने उसको मारने के लिए तो अपना पंजा उठाया था, बट क्या हुआ, मच्छर तो उड़ गया और बाघ का जो पंजा था वो अब उसके अपने ही गाल पर पड़ गया। ठीक है, the blow scraped his cheeks, और उस इससे उसका जो गाल था वो छिल गया। It began to bleed, और उससे क्या हो गया, खून निकलने लग गया। The mosquito buzzed away, और जो मच्छर भिन भिनाता हुआ उड़ गया।
The tiger struck with his other paw फिर बाघ ने अपने दूसरे पंजे का प्रयोग किया। ठीक है The mosquito flew off और जो मच्छर वो फिर से उड़ गया। और this time too he hit himself और इस बार भी उसने खुद को ही चोट पहुंचाई मतलब फिर से उसको अपने ही मुंह पर चांटा तमाचा लग गया। The tiger was helpless अब जो बाघ था वो कैसा हो गया? हेल्पलेस हो गया मीन्स अब उसको समझ नहीं आ रहा था, असहाय हो गया। The mosquito continue to buzz और लेकिन जो मच्छर था वो क्या कर रहा था? बार बार भिन भिन आ रहा था और उसकी जो बजने वाली साउंड थी उसी से उसको और गुस्सा आ रहा था। बट अब वो क्या कर सकता उसने एक बार अपने पॉ से हिट करने की कोशिश की, उसके खुद के ही चीक्स पे लग गई और ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई। नेक्स्ट टाइम सेम मिस्टेक उसके साथ हुई और उसको ही चोट लग गई। Now the tiger got up and quietly walked away अब जो बाघ था वो क्या क्या उठा और धीरे धीरे वहाँ से चला गया। The mosquito called out after him don't be so proud my friend everyone is great in his own way तो जब बाघ उठ के जाने लगा तो जो Mosquito था, मच्छर था, उसने बाघ से कहा कि ज़्यादा घमंड नहीं करना चाहिए दोस्त, जो हर इंसान, हर व्यक्ति अपने किसी ना किसी तरह से अपने में ही विशेष होता है। कभी भी किसी को छोटा नहीं समझना चाहिए और कभी अपने घमंड नहीं करना चाहिए। तो इसने इससे उसको भी, टाइगर को भी एक सबक मिला, है ना? तो यहाँ पे कुछ डिफरेंट वर्ड्स आए, जैसे आपका फ्लू है, फ्लू, ठीक है? इसको आप कह सकते हैं जैसे उड़ गया तो आपको हिंदी में समझ आ जाएगा, बट अगर आपको इंग्लिश में लिखना है तो आप इसको लिख सकते हैं moved through the air, okay. And next इसमें ब्लो आ गया था वर्ड आपका, ब्लो। ब्लो मीन्स उसने जैसे उसका हाथ उठा के कहा मारने की कोशिश की ना, तो ब्लो आप इसमें कह सकते हैं मारने की जो कोशिश करते हैं ना, एन अटैक, ठीक है, ये कह सकते हैं आप। स्क्रैप्ड, स्क्रैप्ड यहाँ पे आ जाता है कि छिल गया, उसका गाल छिल गया ना, उसके खुद के ही हाथ से पौ से जो नेल्स थे उससे क्या हो गया, छिल गया। तो छिलने को आप कह सकते हैं रिमूव्ड स्किन विद नेल्स, ठीक है। और स्ट्रक, स्ट्रक भी था यहाँ पे एक वर्ड, तो स्ट्रक मीन्स मारा, द पॉ स्ट्रक, जो पॉ से मारा था ना उसने, ठीक है। आ, और आप इसको इसको अगर इंग्लिश में लिखते तो हिट लिख सकते हैं आप, the paw hit his own cheeks, अपने खुद को उसने हिट कर लिया था, स्ट्रक्स मीन्स हिट, ठीक है। और आपके कौन से हेल्पलेस आया था आपका वर्ड हेल्पलेस, तो फिर आप समझ गए थे ना हेल्पलेस की हाँ अब वो कुछ नहीं कर सकता, जिस टाइम उसने दोनों हाथ यूज़ कर लिए अपने पो, बट वो फेल हो गया, तो वो हेल्पलेस हो गया, असहाय हो गया। तो आप कह सकते हैं where one can do nothing, जब वो कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और फिर वो चला गया था वहाँ से, कैसे चला गया था, क्वाइटली, क्वाइटली मतलब चुपचाप चला गया था वहाँ से, विदाउट मेकिंग एनी नॉइस, ठीक है।
वॉक्ड मीन्स चला गया, वेंट अवे। एंड प्राउड को आप तो सबको पता होता है कि प्राउड क्या होता है, घमंड करना, फीलिंग ऑफ प्राइड। बहुत ज़्यादा जो जिसको अपने ऊपर घमंड होता है उसको हम क्या कहते हैं, प्राउड है इसको अपने ऊपर। तो इसको आपके लिख सकते हैं फीलिंग ऑफ प्राइड, ठीक है। और नेक्स्ट इसमें है ग्रेट। ग्रेट को आप लिख सकते हैं आ, महान, कि सब अपने अपने जगह पर महान होते हैं, किसी को कम नहीं समझना चाहिए। मीन्स हैविंग गुड क्वालिटीज़, जिनमें गुड क्वालिटीज़ होती है वो ग्रेट होते हैं, ठीक है। तो इसमें आपके देखिए अच्छी सी स्टोरी थी और इससे सबको एक लेसन भी मिलता है। और क्या लेसन मिलता है कि कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए और किसी को छोटा नहीं समझना चाहिए। सब में कोई ना कोई क्वालिटी ज़रूर होती है। Everyone is great in his own way, सब अपनी अपनी जगह पर महान होते हैं। ये चाहता था, ये क्या चाहता था कि ये मुझसे डरे, बट ऐसा नहीं हुआ ना, उनको ये उठ के जाना पड़ा। यहाँ पे काफ़ी न्यू वर्ड्स आए हैं, मैंने एक्सप्लेन भी किए हैं, फिर भी यहाँ देख लेते हैं। Angry, bleed, great, hit, proud, ठीक है, ये एक्सप्लेन कर चुके हैं। लेट्स रीड में I must not hit anyone, I am proud to be an Indian, ये जस्ट रीड करने के लिए है। इसमें रीडिंग इज़ फन में देखिए क्वेश्चंस क्या है। What was the tiger doing when the mosquito came buzzing by. तो क्या कर रहा था वो जब Mosquito उसके पास भनभिना रहा था, तो Tiger क्या कर रहा था, सो रहा था ना, रिलैक्स कर रहा था। तो हम यहाँ लिख सकते हैं the tiger was sleeping when the mosquito came buzzing by. तो डोजिंग प्रॉपरली सोना नहीं होता तो आप स्लीपिंग की जगह रिलैक्सिंग भी लिख सकते हैं। The tiger was relaxing when the mosquito came buzzing by. जैसे आपके टीचर आपको लिखाते हैं वैसे लिख लीजिए। Why did the tiger's cheek start to bleed? क्यों ब्लीड हो रहा था, क्यों खून निकल रहा था? हम्म, सबको पता है। His cheek start to bleed because he got hit by his own paw while trying to attack on his mosquito. तो इतना लॉन्ग लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप जस्ट लिखिए his cheek start to bleed because he got hit by his own paw. क्योंकि अभी आप छोटे बच्चे हैं तो, तो आपका लॉन्ग आंसर हो जाएगा। Why did the tiger walk away? क्यों चला गया था वो? देखिए कैसे जा रहा है, क्यों चला गया था? क्योंकि वो हेल्पलेस फील कर रहा था ना, तो इसलिए वो वहाँ से चला गया। The tiger walked away because he felt helpless at last. तो लास्ट में वो हेल्पलेस फील किया और वहाँ से चला गया। हम्म, तो देखिए यह क्वेश्चन आंसर थे और यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए गए, इनको थोड़ा लाउडली बोलिए, बच्चे को आएंगे ये पढ़ने। और यहाँ पे लेट्स टॉक, जस्ट पूछिए बच्चे से कि why did the mosquito say I am not afraid of you. ये बच्चे से पूछिए कि आपको क्या लगता है कि क्यों मच्छर ने ऐसा कहा कि मैं नहीं डरता तुमसे।
क्यों कहा होगा? बिकॉज़ हम्म, जो टाइगर था वो क्या कर रहा था? वो बहुत गुस्सा दिखा रहा था और वो चाहता था कि वो सब उससे डरे। अगर वो चाहता तो रिक्वेस्ट कर सकता था ना मच्छर को कि हाँ प्लीज़ मुझे सोना है, तो शायद Mosquito मान जाता, बट उसने एंगर दिखाया तो इसलिए Mosquito ने उसको और ज़्यादा परेशान किया। और परेशान करने से क्या हुआ, लास्ट में उसको ही जाना पड़ा और अपनी गलती का भी उसको ज़रूर फील हुआ होगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आगे इसमें क्या एक्टिविटी ही है। देखिए, what do we learn from the story, मैंने आपको बता दिया कि क्या सीखा। और describe a lion and the tiger, how are they different from each other. आप बच्चे से पूछिए, देखिए पिक्चर्स दिखाइए, पिक्चर में ही उनको समझ आ जाएगा कि क्या डिफरेंस है। और ये थोड़े ब्राउन कलर से मिलते जुलते हैं और ये थोड़े येलो कलर में होते हैं और इनके क्या होती है, ब्लैक कलर स्ट्रिप्स होती है। देखिए बच्चे से पूछिए, जैसे वो बताते हैं वैसे जस्ट लेट्स टॉक के लिए इसको आपको राइट नहीं करना है। और यहाँ पे फिलअप्स है, तो फिलअप्स में देखिए क्या है, a dash was dozing under a tree. देखिए ये तो आपको बहुत ईजी है, यहाँ पे लाइंस दी गई है, सिर्फ आप उनको ट्रेस करके लिखना है। तो ये चैप्टर भी ऑलमोस्ट कंप्लीट होता है। आई एम श्योर आपको समझ आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है और समझ आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही काफ़ी था। Thank you so much for watching my video friends, take care.